इससे पहले की वीडियो में हमने आपको क्रॉस प्रोड़क्ट पढ़ाया और यह बताया था कि क्रॉस प्रोड़क्ट क्या होता है कि दो वैक्टर के प्रोड़क्ट से हमें एक वैक्टर क्वांटिटी मिलती है तो इस टाइप का प्रोड़क्ट जो है वैक्टर प्रोड़क् इसलिए इसको क्रॉस प्रोडक्ट भी कहते हैं उसके बाद हमने यह बता आज हम आपको इस वीडियो में यह बताने हैं कि अगर दो vector i, j, k के form में हैं तो उनका cross product हम कैसे निकालेगे देखिए हमारे पास एक vector है a is equal to a1i plus b1j plus c1a अब उसके बाद ये दूसरा vector है b, b vector is equal to a2i plus b2j plus c2k i, j के unit vector है, i, j के उपर cap लगा भी सकते हैं और नहीं भी लगा सकते हैं अब देखिए हमें a cross b निकालना है a cross b is equal to, पहले हमने ये vector येको लिखा a1i plus b1j plus c1a cross a2i plus b2j plus c2k अब देखिए cross product में क्या होता है, कि पहले हम इसकी इन तीनों से multiple i करेंगे लेकिन i पहले आ रहा है तो i को पहले रखेंगे और जो बाद में आ रहा है उसे बाद में रखेंगे ठीक है, देखिए क्या हुआ a1, a2 i cross i plus a1, b2 i cross j देखिए i पहले है, ये बात को है i cross j ही लिखना है, क्योंकि i cross j और j cross i दोरों एक दूसरे के opposite हो जाईगे अब उसके बाद देखिए a1, c2 a1, c2 i cross k i पहले है, i को पहले लिखेंगे, k बाद में है, बाद में लिखेंगे अब उसके बाद देखिए b1 से multiple i करेंगे plus b1, a2 j cross i plus b1, b2 j cross j plus b1, c2 j cross k अब देखिए c1 से करेंगे c1 plus c1, a2 k cross i plus c1, b2 k cross j pillars c1, c2 k cross k अब देखिए आपके 3 यह है, 3 यह है 9 होने चाहिए 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 अब देखिए इसमें i cross i 0 हो जाएगा इसी तरह से j cross j 0 हो जाएगा इसी तरह से k cross k 0 हो जाएगा ठीक है, हमने आपको पताया था कि i cross i j cross j k cross k 0 के बराबर होते हैं अब देखिए हमारे पास क्या बचा a1, b2 a1, b2 i cross j i cross j kai के बराबर होते हैं k के बराबर, देखिए हमने आपको पताया था कि ये एक cyclic order होता है ये i j k तो i cross j k के बराबर तो a1, b2 i cross j kai के बराबर हो जाएगा, k के बराबर plus a1, c2 a1, c2 क्या रहे देखिए i cross k i cross k opposite हो गया तो minus j ठीक है देखिए ये भी हुआ ये भी हुआ पिर उसके बाद plus b1, a2 b1, a2 j cross i अब देखिए j cross i फिर opposite हो गया minus k अब उसके बाद देखिए plus b1, c2 b1, c2 j cross k अब देखिए j cross k i के बराबर हो जाएगा this is i अब उसके बाद देखिए क्या आया c1, a2 c1, a2 k cross i देखिए k cross i j के बराबर होगा उसी order में है उसके बाद देखिए c1, b2 k cross j k cross j minus i opposite है ठीक है? अब देखिए हमारे पास देखिए i यहाँ है और i यहाँ है इन दोनों में से हमने i common लेया i common लेने के बाद क्या बचा देखिए? b1, c2 b1, c2 minus b2, c1 minus b2, c1 उसके बाद देखिए हमारे पास j कहां कहां है? इन दोनों में है देखिए इन दोनों में से हमने minus का j common निकाला क्या बचेगा? a1, c2 ठीक है? और यह बचेगा आपका minus a2, c1 minus a2, c1 अब उसके बाद देखिए जो बचे उन में से के common निकाल लेंगे के common क्या बचेगा? a1, b2 minus a2, b1 अब देखिए अगर हम इसे देखें तो यह क्या बन जाता है? determinant this is determinant देखिए आई, j, k देखिए पहले वेक्टर a है तो a1, b1, c1 a1, b1, c1 फिर उसके बाद a2, b2, c2 देखिए अगर हम इस determinant को खोलें तो determinant को खोलने का तरीका क्या है? पहले i लिखेंगे, यह हमने i लिख लिया i का row, i का column छोड़ देते हैं फिर यह multiply करते हैं b1, c2, यह आ गया दूसरी multiply का sign बदल के रखते हैं minus b2, c1 ठीक है? उसके बाद आता है minus j plus, minus, plus अब देखिए minus j आया j का row column छोड़ा a1, c2 यह आ गया, दूसरी multiply का sign बदलेंगे minus a2, c1 उसके बाद plus k होता है a यह आया, row column छोड़ा a1, b2 यह आ गया, minus a2, b1, यह आ गया इसका मंदब क्या हुआ कि दो vector का cross product के लिए हमें क्या formula याद रखना है a cross b बराबर determinant i, j, k पहले vector के coefficient फिर उसके बाद दूसरे vector में i, j, k के coefficient तो यह इस तरह से दो vector का cross product हमारे पास आ गया है अब देखिए इसके base पर हम आपको प्रॉब्लम मताती है देखिए हमारे पास एक प्रॉब्लम यह है यह कह रहे है a vector is equal to 3i minus का j plus का 2k vector b बराबर है i plus का j minus का k हमें क्या find करना है number 1 a cross b यह निकालना चाते हैं number 2 angle theta निकालना चाते हैं a और b के बीच का number 3 area of पहलो gram निकालना चाते हैं area of parallelogram और fourth के अंदर है unit vector n यह और भी दोनों के perpendicular एक unit vector निकालना चाते हैं देखिए कैसे गरेंगे देखिए पहले हम एक रौज भी निकालना चाते हैं a cross b is equal to क्या लिखेंगे अब determinant i, j के लिखेंगे अब देखिए पहले a है तो a के coefficient लिखेंगे a के coefficient कितने हैं 3 minus 1, 2 3 minus 1, 2 अब देखिए b के coefficient लिखेंगे b के coefficient क्या हैं 1, 1 minus 1 यानि जो वेक्टर पहले है उस वेक्टर में i, j, k के coefficient लिखेंगे फिर उसके बाद दूसरा वेक्टर में i, j, k के coefficient लिखेंगे अब देखिए इडिर्मेंट को ओपिन करेंगे पहले i लिखा rho और कॉलब को छोड़ दिया as-1 की minus 1 से multiply करेंगे u1 उसके बाद 1 की 2 से multiply करेंगे 2 और Pack है minus 2 उसके बाद आता stomach minus j अब देखिए रो कॉलम चोड़ देञे 3 की minus 1 से करेंगे minus 3 और 1 की 2 से करेंगे 2 लेकिन sign बदलेंगे minus 2 उसके बाद आता है plus k row column छोड़ेंगे 3 की 1 से करेंगे 3 1 की minus 1 से करेंगे minus 1 लेकिन plus 1 अब ये कितना हुआ देखिए 2 1 minus i minus 3 minus 2 minus 5 plus 5j उसके बाद 3 plus 1 4 this is 4k ये आपका a cross b आ गया अब उसके बाद देखिए हमें क्या निकालना था दूसरा angle theta angle theta निकालने के लिए देखिए angle theta कैसे निकालें पहले हम a cross b का mod निकाल ले a cross b का mod कितना होगा mod निकालने की तरकीब क्या बताएथी आपको i के coefficient का square minus 1 का square plus 1 j का 25 plus k का 16 कितने होगा देखिए 42 root of 42 यह a cross b का mod आया अब देखिए a का mod निकालेंगे a का mod कितना होगा हमारे पास under root देखिए एक इतना था हमारे पास 3 minus 1 2 तो 3 का square 9 minus 1 का plus 1 और उसके बाद 2 का square plus 4 under root 14 उसके बाद b का mod निकालेंगे b का mod क्या हो जाएगा देखिए 1 1 1 under root 1 plus 1 plus 1 this is root 3 अब देखिए हमने आपको पताया था कि a क्रॉस b का mod क्या होता है a b sin theta होता है ठीक है यहाँ से हमें sin theta की value निकाल ली है तो sin theta is equal to a क्रॉस b का mod upon a b अब देखिए a क्रॉस b का mod हमारे पास है कितना है root 42 this is 42 का root upon a mod हमारे पास कितना है root 14 b का mod कितना है root 3 अब देखिए इसको हम एक ही root के अंदर रख लेंगे root 42 upon 14 into 3 3 time cancel 3 से 3 cancel this is 1 और 1 जो होती है वो sin 90 के value होती है तो sin theta is equal to sin 90 तो theta is equal to 90 degree ये दोनों vector के बीच का angle आ गया है अब देखिए उसके बाद आपको क्या निकालना था नमबर 3 में area of parallelogram देखिए area of parallelogram जो होता है area of parallelogram बराबर होता है a cross b का whole mod a cross b का mod हम निकाल चुके है कितना है root 42 ये क्या हो गया area of parallelogram अब देखिए उसके बाद हमें क्या निकालना है unit vector n देखिए unit vector n हमने आपको बताया था क्या होता है unit vector n a cross b upon a cross b का mod यानि अगर हम दो vector का cross product निकाल कर उसको उसी के mod से divide कर दें तो unit vector आ जाता है a cross b देखिए हमारे पास कितना है a cross b हमारे पास आया है minus i plus 5 j plus 4 k upon a cross b का mod a cross b का mod हम पे कितना आया है root 42 ये क्या होगे था आप unit vector तो इस तरह से हमने a cross b भी निकाला angle theta भी निकाला area of kilogram भी निकाला और unit vector n भी निकाला देखिए जहां angle theta निकालना होता है उसके लिए आपके बाद दो possibilities है theta को आप dot product से भी निकाल सकते हो a dot b बराबर a b cos theta होता है ठीक है और cross product से भी निकाल सकते हो a cross b का mod a b sin theta होता है तो इसके अंदर कोई restriction नहीं है अगर हम dot product से निकालेंगे तो answer cause में आएगा cross से निकालेंगे तो sign में आएगा अब देखिए अब मैं आपको अगली problem दे रहा हूं देखिए question number next question यह कह रहा है कि a vector plus b vector का whole mod is equal to a vector minus b vector का whole mod if यानि अगर a plus b का whole mod a minus b के whole mod के बराबर है तो हमें क्या निकालना है angle theta find theta between a vector and b vector देखिए देखिए हमारे पास क्या है दिया क्या है हमें a vector plus b vector का whole mod is equal to a vector minus b vector का whole mod दोनों तरफ square कर देंगे a vector plus b vector के whole mod का whole square is equal to a vector minus b vector के whole mod का square अब देखिए whole square खोलेंगे a plus b का whole square क्या होता है a square plus b square plus 2ab और किसी vector का square का मतलब होता है उसके mod का square दियानि के a vector का square का मतलब क्या होगा a के mod का square plus b के mod का square plus twice a dot b is equal to जब हम whole square खोलते हैं तो इसका मतलब होता है dot अब देखिए a minus b का whole square that is a के mod का square plus b के mod का square minus twice a dot b अब देखिए a के mod का square a के mod का square cancel out b के mod का square b के mod का square ये भी cancel out हुए अब देखिए इसको हम इदर ले आएंगे 4 a dot b is equal to 0 अब ये 4 नीचे आनके divide करेगा 0 upon something 0 होता है तो a dot b is equal to 0 अब देखिए a dot b is equal to 0 है तो this is a b cos theta is equal to 0 अब देखिए जब 3 quantity का product 0 है तो या तो a 0 होगा a 0 हो नहीं सकता या फिर b 0 होगा b b 0 नहीं हो सकता तो cos theta is equal to 0 cos theta is equal to 0 और 0 होता है cos 90 की value तो theta is equal to 90 degree और pi by 2 तो इसका मतलब क्या है अगर हम ऐसे भी देखिए कि दो vector का dot project 0 होता है तो वो दोनो vector एक दूसरे के perpendicular होते है अगर हम यह सब कुछ ना भी करें तो direct हम यह dot b को 0 देखकर a और b के बीच का angle 90 degree बता सकते हैं तो इस तरह से a और b के बीच का angle 90 degree आ गया देखिए next problem देखिए अब हम यह कह रहे हैं कि if a cross b का whole mod is equal to root 3 time a dot b का mod तो find theta between a vector and b vector अब देखिए अगर a cross b का mod root 3 time a dot b का mod है तो a और b के बीच का angle लिकालना है देखिए इसे हम लेके चलते हैं a cross b का whole mod is equal to root 3 a dot b का mod a cross b का mod होता है a b sine theta root 3 a dot b तो खुदी mod होता है इसलिए a dot b का mod क्या हो जाएगा वो ही होगा a b cos theta a b से a b cancel sin theta upon cos theta is equal to root 3 this is 10 theta 10 theta is equal to root 3 और root 3 10 60 की value होती है तो theta is equal to कितना हुआ 60 degree clear तो इस तरह से ये problem पूछी जाती है देखिए और बताते हैं आपको देखिए कहते हैं कि a cap और b cap ये दो unit vector है and their resultant their resultant is also a unit vector c cap a और b दो unit vector है और उनका resultant भी unit vector है जो c cap है हमें a और b के बीच का angle लिकालना है देखिए find theta between a cap and b cap अब देखिए a cap और b cap का resultant क्या है c cap है यानि कि a cap पिलस b cap is equal to c cap अब देखिए हमने दोनों दर्द क्या कर दिया mod लेके square कर दिया a cap पिलस b cap के whole mod का square is equal to c cap के mod का square अब देखिए खोलेंगे क्या होगा a cap के mod का square पिलस b cap के mod का square पिलस twice a cap dot b cap is equal to c cap के mod का square देखिए unit vector का जो mod होता वो one होता है this is one plus one plus twice अब देखिए a cap dot b cap को जब खोलेंगे तो a cap का mod one one into cos theta is equal to one अब देखिए कितना हुआ two cos theta is equal to one से one cancel और यह one धर पहुंच जागा this is minus one तो cos theta is equal to cos theta is equal to minus one by two this is cos 120 degree cos 120 degree के value minus one by two होती है तो theta is equal to 120 degree इस तरह से यह हमारे पास आ जाता है ठीक है अब देखिए next problem आपको दे रहे हैं देखिए कह रहे हैं कि हमारे पास यह दो वेक्टर हैं a vector is equal to i plus j minus k b vector is equal to 2i plus xj plus yk यह करे हैं अब देखिए कह देखिए के अगर a vector is parallel to b vector fine x and y देखिए इस question को अगर हम dot product से करें तो अगर दो vector एक दूसरे के parallel होते हैं तो a dot b is equal to a b होता है लेकिन इससे एक equation बनेगी और दो variable हैं तो solution नहीं आएगा इसलिए parallel की condition हमने आपको बताई थी कि अगर दो vector parallel होते हैं तो एक vector को हम दूसरे का end time कर देते हैं this is end time of b ठीक है यानि अगर दो vector एक दूसरे के parallel हैं तो एक vector is equal to end time of other vector अब देखिए इस condition में हम क्या करेंगे इसके coefficient का जो ratio है वो equal कर देते हैं this is 2 by 1 2 by 1 is equal to x by 1 is equal to y by minus 1 अब देखिए पहले हम इन दो को लेंगे तो x is equal to 2 आजाएगा और y is equal to minus 2 आजाएगा तो इस तरह से ये parallel का बहुत simple question है और अगर हम इसको dot ये cross से करेंगे तो ये नहीं हो पाएगा तो हमारी वीडियो से लगातार जुड़े रहिए वेक्टर के अंदर बहुत कुछ आगे आने वाला है काफी high level पर हम वेक्टर पढ़ाने वाले हैं तो वीडियो को like, channel को subscribe जरूर करें थेंक यू